तो हे गाइस, कैसे हो आप सब? GamingNews15K here and welcome back to another interesting news video. Guys, S power blind को लीव करने वाले हैं, ये न्यूज तो आपने ऑलरेडी सुनी ली होगी, बट ये वीडियो में आपको आगे बताने वाला हूँ कहाँ से चीजें शुरू हुई एंड ब्लाइंड के इतने डोमिनेशन के बाद में why S power is leaving. फिर हम देखेंगे एस पावर का इस पर रिएक्शन एंड साथ ही में देखेंगे वो किस नई टीम को ज्वाइन कर सकते हैं। बट उससे पहले देखते हैं कल का टॉप कमेंट, जहाँ पर चंद्रयान के लॉन्च के बाद में हमारे एक भाई ने ये लिखा, proud to be Indian, nothing about nation, जय हिंद। चलो गाइस, अब फटाफट से आगे बढ़ते हैं वीडियो में, जहाँ पर पहली अपडेट निकल कर आती है एस पावर के रिलेटेड। तो गाइस, एस पावर ब्लाइंड को लीव करने वाले हैं, ये चीज की शुरुआत होती है कुछ स्क्रीनशॉट से, जिसमें कुछ ऐसा लिखा होता है कि हमारा एस पावर ब्लाइंड को लीव कर सकता है। एंड गाइस, ये स्क्रीनशॉट लीक होने के बाद में हमको एस पावर की तरफ से भी ये स्टोरी देखने को मिली, जिसमें उन्होंने ये लिखा, जो हुआ वह अच्छा हुआ, जो हो रहा है वह अच्छा हो रहा है, जो होगा वो भी अच्छा ही होगा। And guys, S power blind को लीव कर सकते हैं, इसके पीछे का रीजन ये निकल कर आया कि एस पावर की ब्लाइंड के साथ में सिनर्जी अच्छी नहीं हो रही है। अब गाइस, आप भी शायद ये सोच रहे होंगे कि ब्लाइंड के इतने डोमिनेशन के बाद भी सिनर्जी अच्छी नहीं हो रही है। तो ये सेम चीज के रिलेटेड गाइस कल स्पीरो ने अपनी स्ट्रीम पर एक एग्जांपल दिया एंड साथ ही में उन्होंने बात की कुछ लोग ये चीज के रिलेटेड हेट भी स्प्रेड कर रहे हैं कुछ भी अज्यूम करके। तो एग्जैक्टली ये सब पर जो उन्होंने कहा आप देखिए।
Bro, performance and synergy is a different thing. अब मान लो कि Manya is a very strict IGL, तो मान्या ने उसको बोला है कि टीम के साथ खेल, उसने नहीं खेला तो उनकी नहीं बन रही। He wants to be all more aggressive. Manya कहता है हम लिमिट एग्रेशन करेंगे। I am stitching a hypothetical situation right now. So Manya ने कहा कि तेरे को बेंच करेंगे, हमारे पास uh, तुझे जब तक समझ नहीं आता टीम के साथ कैसे खेलना, बेंच करेंगे। एस पावर बेंच हो गया। अब एस पावर को बेंच पे नहीं रहना क्योंकि वो अभी अपने प्राइम में है, he wants to play, that's why वो उसने मैनेजमेंट के साथ बात करी and he wants to leave. मैंने एस पावर से बात करी यार, दो मैंने दो ही मैसेज भेजे उसको। फर्स्ट मैंने पूछा कि अगर तेरा कोई पीओवी है तो तू बता अपनी स्ट्रीम पे। सेकंड मैंने उसको मैसेज भेजा कि तू जहाँ भी जाएगा भाई अपनी फॉर्म को जारी रखियो, वर्क हार्ड। यार यही तो रोना है भाई, यही तो सैडनेस है कि इतना बढ़िया खेल रहा था वो, एक सिनर्जी के चक्कर में उसको टीम छोड़नी पड़ रही है। बोल रहा था नहीं बन रही तो छोड़ दिया, अज्यूम करने की जरूरत नहीं है दुनिया में कुछ भी। यहाँ पे प्रॉब्लम पता है इसमें क्या है, लोग अज्यूम बहुत जल्दी कर लेते हैं। एस पावर का पीओवी समझो, और का पीओवी समझो। क्या और में से किसी ने ऐसा बोला कि एस पावर ने गलत किया उनके साथ, या किसी और ने एस पावर को भड़काया? नहीं ना, और ने नहीं तो कहा। और के तो टर्म्स अच्छे ही आ रहे हैं यहाँ पे। जस्ट एस पावर को अपने पीक पे बेंच नहीं होना था, that is the only reason जो मुझे पता चला। तो क्या ये गलत है? I don't think so, but I think कि इतनी जल्दी ट्रांसफर्स होना अच्छी बात नहीं है। बट अगर एक प्लेयर को नहीं खेलना एक टीम में और उस और को भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो I don't think इसमें कोई गलती है किसी की भी।
एंड गाइस, ये न्यूज आउट होने के बाद जब GodLike लंगोटी अपने चैनल पर लाइव स्ट्रीम कर रहे थे तो वहां पर एस पावर ने एक कमेंट किया था, जिसके बाद काफी सारे लोगों को ये लगने लगा क्या एस पावर वापस से GodLike को ज्वाइन करने वाले हैं। तो गाइस, ये चीज के रिलेटेड भी कल स्पीरो ने रिएक्ट किया कि उनकी नई टीम कौन सी हो सकती है एंड क्या उनको पोच करने की कोशिश की गई है। तो एग्जैक्टली जो उन्होंने कहा आप देखिए।
किसी ने कोई पोच नहीं किया भाई, तुम लोग क्या पागल हो जाते हो क्या? थोड़ा कंट्रोवर्सी करने का मन कर जाता है क्या तुम लोगों का? What I got to know from S power कि उसकी बन नहीं रही है and he is leaving blind. Neo bench होगा भाई, नियो बेंच हो ही नहीं सकता भाई। Neo is such such a class apart player bro, वो बेंच होगा तो खेलेगा कौन भाई, तुम क्या बात कर रहे हो? शैडो जोनी जीगॉड एंड पावर, यही है लाइनअप। तो नियो का बैठेगा ब्रो? नियो, नियो आया है तो वो फॉर्म वापस आई थी, तुम्हें याद है जो टीम प्रो सीरीज वो टूर्नामेंट जीते थे? हाइड्रा एस पावर, हाइड्रा में हो भी सकता है भाई, क्यों नहीं हो सकता? हाइड्रा में तो जगह भी चाहिए। Maybe in T S M, T S M की नई टीम, बट एस पावर ऐसी, हाँ टी एस एम के पास स्लॉट भी होगा, एस पावर जा सकता है, देखते हैं। अब मान लो तुम एस पावर हो, एंड अब तुम्हारी ब्लाइंड से नहीं बन रही है and you want to leave. Blind के ओनर से बात करके you left. अब तुम्हारे पास एक पूरा पूल है, बीजीआईएस शुरू होने वाला है, ग्राइंड शुरू होने वाला है, you want to play, you don't want to waste एक और साल अपना, क्योंकि उसने बहुत साल ग्राइंड कर लिया है, ऑफिशियल में कभी खेल नहीं पाया। He is desperate for officials. अब उसके पास कौन कौन से ऑप्शन है टीम के और वो कहाँ जाएगा, ये उसको डिसाइड करना है, वो भी एसैप, वो भी जल्दी। ऐसा नहीं है कि उसके पास एक हफ्ता डिसाइड करने के लिए, एक हफ्ते में ग्राइंड चालू हो जाएगा।
तो गाइस इसके रिलेटेड कोई भी अजम्पशन मत बनाना जब तक एस पावर या हमको ऑफिशियल कोई announcement देखने को नहीं मिलती। और गाइस नेक्स्ट अपडेट निकल कर आती है टीम Godlike के रिलेटेड। तो कल टीम Godlike में हमको गोल्डन अमर नाम से एक प्लेयर खेलते हुए दिखे, जैसे कि गाइस हमको एक बार पहले भी देखने को मिला था, लेकिन बाद में ये पता चला था कि वो शैडो है। बट इस बार तो शैडो अपनी ही आईडी से खेल रहे, तो फिर ये Godlike अमर कौन है? ये चीज के रिलेटेड भी गाइस काफी सारे लोग अजम्पशन बना रहे थे कि ये प्लेयर कौन है। तो आप Godlike लंगोटी से खुद ही सुन लीजिए इसके रिलेटेड उन्होंने क्या कहा।
अमर के आईडी से शंतनु खेला, यस गाइस मैं ही खेला। क्या हो गया?
यही खेला है। आई झौंटा मित्र मंडल।
<laughs> ये देखो, ये देखो गाइस,
डेढ़ हजार का सुपर चैट करो अभी बताऊंगा।
<laughs> अमर क्लच गॉड था। हाँ भाई, ये देखो मेरे बाजू में भी बैठा है, वही था भाई।
और गाइस नेक्स्ट अपडेट है s8ul के बिग अचीवमेंट के रिलेटेड जो कि निकल कर आती है goldy bhai की तरफ से। तो गाइस ऑलरेडी मैंने आपको कल के वीडियो में बताया था जहां पर अचानक से s8ul को ऑनर किया गया था by global impact on mobile gaming से। एंड इसके बाद जब goldy bhai लाए हुए थे तो उन्होंने ये चीज के रिलेटेड रिएक्ट किया, तो आप देखिए।
अरे हमें भी नहीं पता था, बहुत अनएक्सपेक्टेड हुआ जो हुआ। अब of course we are not happy with the fact कि Mortal and Goblin did not make it, but सबकी सोचा कि I mean like nothing beyond this, so वो वाली बात है कि नथिंग बियॉन्ड that. तो आप लोग ये चीज़ तो मेरे लिए खुद एक बड़ा shocking सा मोमेंट था वो कि ये हुआ क्या अचानक से। In fact Thug and Mortal were also not aware.
और गाइस नेक्स्ट अपडेट है टीम एक्सपार्क के रिलेटेड जो कि निकल कर आती है scout की तरफ से। तो गाइस कुछ लोग उनसे चैट में ये पूछ रहे थे क्या टीम एक्सपार्क की आईजीलिंग अब ड्रीम करने वाले हैं, जो कि टीम एक्सपार्क में अभी एक न्यू एडिशन है, जिस पर रिप्लाई करते हुए scout ने ये कहा,
ड्रीम्स का आईजीएल करना चाहिए आप, मुझे नहीं पता सर, आप अगर आप एक्सपीरियंस है तो अच्छी बात है, बट हमारी टीम ने भाई ये चीज़ डिसाइड किया है कि ड्रीम्स आईजीएल नहीं करेगा, ड्रीम्स फिल्टर खेलेगा और आईजीएल जिसको करना वो करने वाला है।
और गाइस नेक्स्ट अपडेट निकल कर आती है most awaited news related team Aladdin. तो गाइस आपको भी याद होगा प्रीवियस वीडियो में हमने देखा था जहां पर ये न्यूज निकल कर आ रही थी कि टीम अलादीन हमको हाइड्रा में ज्वाइन होते हुए दिख सकते हैं, बट कल मार्कोस गेमिंग की तरफ से हमको एक announcement देखने को मिली एंड वो आप अभी स्क्रीन पर देख सकते हो, team Aladdin join Marcos gaming. And ये चीज पर रिएक्ट करते हुए मार्कोस गेमिंग ने ये लिखा, introducing the Marcos 2.0 bgmi roster, time to fill up the trophy cabinets, which means guys Hydra में हमको कोई और प्लेयर देखने को मिलने वाले हैं जिसके रिलेटेड डायनामो ने ये कहा था कि ये काफी बड़ी announcement होने वाली है। अब गाइस टीम अलादीन तो हाइड्रा ज्वाइन नहीं कर रहे हैं, अब आपके क्या व्यूज है कि क्या हमको हाइड्रा में देखने को मिलने वाला है, मेरे को कमेंट्स में जरूर बताना। और गाइस नेक्स्ट अपडेट निकल कर आती है bgmi के टूर्नामेंट्स के रिलेटेड। तो गाइस सबसे पहले देख लेते हैं Revenant invitational showdown grand finals day one से। इनकी ओवरऑल स्टैंडिंग आप अभी स्क्रीन पर देख सकते हो, जहां पर नंबर वन पर चल रही है टीम ब्लाइंड, नंबर टू पर है टीम एंटिटी एंड नंबर थ्री पर चल रही है Godlike ई स्पोर्ट्स। एंड अगर नेक्स्ट पार्ट की बात करें तो टीम soul है हैशटैग 12 पोजीशन पर एंड बाकी सभी टीम की ओवरऑल स्टैंडिंग को आप स्क्रीन पोज करके पढ़ सकते हो। एंड गाइस इसकी टॉप फ्रैगर की लिस्ट पर नंबर वन पर है Nakul then Beast then Roni and number four पर है Godlike जी गॉड और गाइस नेक्स्ट अपडेट निकल कर आती है India Today league invitational grand finals की तरफ़ से। इनके ग्रैंड फाइनल्स के डे वन की ओवरऑल स्टैंडिंग भी आप अभी स्क्रीन पर देख सकते हो। जहाँ पर नंबर वन पर है ब्लाइंड नंबर टू पर है रेवेनेंट नंबर थ्री पर है टीम अलादीन एंड अगर हम सेकंड पार्ट की बात करें तो हैशटैग फिफ्टीन पर है टीम एक्सपार्क एंड हैशटैग सिक्सटीन पर है टीम Godlike एंड बाकी और टीम की ओवरऑल स्टैंडिंग भी आप स्क्रीन पोज करके पढ़ सकते हो। एंड गाइस इसके भी टॉप फ्रैगर की लिस्ट आप देख सकते हो। नंबर वन पर है MJ then Nakul then Manya और गाइस नेक्स्ट अपडेट निकल कर आती है PUBG mobile world invitational main tournament के overall standing of day two की तरफ़ से। तो वो आप अभी स्क्रीन पर देख सकते हो। एंड गाइस नंबर वन पर चल रही है vampire e sport with 165 point and guys number two पर जो टीम है उसके है 114 पॉइंट डे टू के बाद ही गाइस वैम्पायर ई स्पोर्ट ने 51 पॉइंट्स की लीड बना ली है। एंड आज होने वाला है इसका लास्ट डे एंड गाइस अभी तक तो यही लग रहा है कि लास्ट ईयर की तरह ही वैम्पायर ई स्पोर्ट ही पीएमडब्ल्यूआई मेन इवेंट को जीतने वाली है। और गाइस नेक्स्ट अपडेट है एस के रिलेटेड जो कि निकल कर आती है thug bhai की तरफ़ से। तो गाइस thug bhai से ये एक क्वेश्चन पूछा गया था कि s8ul की फ्यूचर प्लानिंग जिस पर रिप्लाई करते हुए उन्होंने बताया कि वो कैसे इंडिया में लीड करने वाले हैं तो आप देखिए।
Yeah, so I mean, like for s8ul, if I look at it, we really want to convert ourselves into a lifestyle brand. People do look up, uh, look up to us. I think we was my lifestyle was mentioned when they were talking about us, but I think we are not truly there. To truly become a brand of its own, to truly become a gaming lifestyle company is what we aim to, and we want to be the first from India. We want to take, uh, you know, s8ul brand on with all the franchise that exists in India, all the other sports franchise that exists. We want to make it really valuable and you know, a place that people just, you know, just enjoy being a part of it.
और गाइस नेक्स्ट एक और अपडेट है एस पावर के रिलेटेड जो कि निकल कर आती है Godlike लोल्स की तरफ़ से। तो उनसे भी काफ़ी लोग चैट में ये पूछ रहे थे कि क्या एस पावर Godlike को ज्वाइन करने वाले हैं, जिस पर उन्होंने कुछ ये रिएक्ट किया।
Power S power joining like मुझे क्या पता? अभी थोड़ी आएगा रे वो ब्लाइंड में है ना उसका लाइनअप में है तो क्यों आएगा?
तो बस गाइस फ़िलहाल के वीडियो में इतना ही था। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें एंड मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।